नमस्कार दोस्तों, HAMARA BIHAR में आपका स्वागत है। आज है 25 मई 2020 और 25 मई 2020 से जितने भी करंट अफेयर्स के क्वेश्चन हैं जो बिहार से जुड़े हुए हैं उसको आज हम डिस्कस करेंगे। और दोस्तों इस वीडियो का अगर आप PDF डाउनलोड करना चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम एप्लीकेशन में सर्च कीजिए HAMARA BIHAR HB और चैनल को ज्वाइन कीजिए। वहाँ पे आपको सारे दिन का PDF हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में मिल जाएगा। और दोस्तों इस वीडियो के लास्ट में मैंने रिवीजन का दो क्वेश्चन रखा है जिसका आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में देना है, तो वीडियो लास्ट तक जरूर देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों आज का पहला क्वेश्चन है, बिहार निवासी किस अर्थशास्त्री को विश्व बैंक के द्वारा साउथ एशिया के climate change and disaster management के लिए प्रैक्टिस मैनेजर के प्रैक्टिस मैनेजर के पद पर नियुक्त किया गया है? तो बिहार निवासी दोस्तों एक अर्थशास्त्री हैं जिनको विश्व बैंक के द्वारा साउथ एशिया के climate change and disaster management के लिए प्रैक्टिस मैनेजर के पद पर नियुक्त किया गया है। उनका नाम है आभास झा। ठीक है, आभास झा, ए ऑप्शन इसका सही हो गया। ठीक है, और इनकी क्षमता का उपयोग दक्षिण एशिया में जलवायु परिवर्तन और आपदा जोखिम प्रबंध के लिए किया जाएगा। और इसके इनके अधिकार क्षेत्र में भारत, बांग्लादेश, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, श्रीलंका, नेपाल और मालदीव शामिल है। ये मूलतः दोस्तों पूर्णिया के निवासी हैं तथा इनका प्रारंभिक शिक्षा पटना में हुआ है। और 2001 में विश्व बैंक से जुड़े बांग्लादेश, भूटान, भारत और श्रीलंका के बैंक कार्यालय में कार्यकारी निदेशक भी रह चुके हैं। ठीक है, आभास झा। और दोस्तों ये है पूर्णिया के, तो चलिए पूर्णिया के बारे में जानते हैं। तो दोस्तों ये आ गया बिहार का मैप और ये रहा पूर्णिया जिला। ठीक है, पूर्णिया जिला का सीमा और किस किस जिला से सटा हुआ है तो देखिए अररिया है, उसके बाद किशनगंज है, कटिहार है और उसके बाद भागलपुर है और मधेपुरा है। ठीक है, अब दोस्तों नाम आया पूर्णिया का, तो चलिए इसके बारे में कुछ जानते हैं। तो दोस्तों पूर्णिया जिला के साथ साथ एक प्रमंडल भी है और पूर्णिया जिला का मुख्यालय पूर्णिया में ही है। और पूर्णिया प्रमंडल के अंतर्गत अररिया, कटिहार, किशनगंज और पूर्णिया ये चार जिला आता है। पूर्णिया जिला का प्रमुख फसल जूट, धान और गेहूं है और बिहार में सबसे कम साक्षर जिला है पूर्णिया। पूर्णिया जिला सत्रह सौ सत्तर इकहत्तर में सन्यासी विद्रोह का केंद्र था। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, ब्रह्मांड के रहस्य व उसे प्रभावित करने वाले कारकों का अध्ययन करने के लिए बिहार के किस संस्था ने अमेरिका के एनर्जी नेशनल लेबोरेटरी के साथ समझौता किया है? तो बिहार की संस्था का नाम है, उस संस्था का नाम है दक्षिण बिहार केंद्रीय विश्वविद्यालय। बी ऑप्शन इसका सही हो गया। ठीक है, दक्षिण बिहार केंद्रीय विश्वविद्यालय। और इन इसी ने इसी विश्वविद्यालय ने अमेरिका की संस्था एनर्जी नेशनल लेबोरेटरी के साथ समझौता किया है। ठीक है, और दक्षिण बिहार केंद्रीय विश्वविद्यालय के भौतिकी विभाग के पहल पर वैश्विक वैज्ञानिक परियोजना डीप अंडरग्राउंड न्यूट्रिनो एक्सपेरिमेंट के अध्ययन के लिए सहयोगी सदस्य बनने में सफलता मिली है। इस परियोजना में दुनिया भर के 170 संस्थानों के 1000 से ज़्यादा वैज्ञानिक एक साथ शोध करेंगे, यानी रिसर्च करेंगे। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, कोरोना संकट के दौरान मदद के लिए केंद्र सरकार के द्वारा बिहार सरकार को नगद व खाद्यान्न के रूप में कितने करोड़ की मदद मिली है? तो ग्यारह हजार सात सौ चौवालीस करोड़ की मदद मिली है बिहार को केंद्र सरकार के द्वारा। सी ऑप्शन इसका सही हो गया। और जो दोस्तों ये ग्यारह हजार सात सौ चौवालीस करोड़ है, इसमें पाँच हजार सात सौ उन्नीस करोड़ डीबीटी के माध्यम से डायरेक्ट गरीबों के खाते में ट्रांसफर किया जाएगा तथा छः हजार चौबीस करोड़ रुपया खाद्यान्न के छः हजार चौबीस करोड़ मूल्य का खाद्यान्न खाद्यान्न मिला है, ठीक है, जिसको गरीबों में वितरित किया जाएगा। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में चर्चित दरभंगा की ज्योति को किस विभाग का ब्रांड एम्बेसडर बनाने पर विचार किया जा रहा है? ठीक है दोस्तों, पूरे भारत में ज्योति कुमारी का नाम प्रसिद्ध हो चुका है, ठीक है। ये ये गुरुग्राम से अपने पिता को बैठाकर कोरोना काल में दरभंगा अपने गांव लौटी थी। 1200 किलोमीटर तक साइकिल चलाने के कारण यह इनको बहुत प्रसिद्धि मिली है, ठीक है। तो अब इनको ब्रांड एम्बेसडर बनाने का विचार किया जा रहा है, ठीक है, और वो ब्रांड एम्बेसडर बनाई जाएगी केंद्रीय स्वास्थ्य व परिवार कल्याण मंत्रालय का। बी ऑप्शन इसका सही हो गया, ठीक है। तो ज्योति अभी विचार चल रहा है, इस पर अभी परमिशन नहीं मिला है। अब दोस्तों ये है दरभंगा की, तो चलिए दरभंगा जिला के बारे में जानते हैं। तो दोस्तों ये आ गया बिहार का मैप और ये रहा दरभंगा जिला, ठीक है। अब दरभंगा जिला का सीमा देखिए किस किस जिला से सटा हुआ है। तो दरभंगा के अगर उत्तर में देखा जाए, नॉर्थ साइड में, तो मधुबनी जिला है, ठीक है। और उसके बाद अगर साउथ में देखा जाए, दक्षिण में, तो ये समस्तीपुर जिला से सटा हुआ है। और दरभंगा जिला के अगर पूरब में देखा जाए तो ये सहरसा से सटा हुआ है। और पश्चिम में अगर देखा जाए तो ये मुजफ्फरपुर और सीतामढ़ी से सटा हुआ है। अब दोस्तों नाम है दरभंगा का, तो चलिए इसके बारे में कुछ जानते हैं। तो दरभंगा जिला का जो स्थापना हुआ है ये अठारह सौ पचहत्तर में हुआ है। दरभंगा एक जिला के साथ साथ यह प्रमंडलीय मुख्यालय भी है, यानी दरभंगा एक प्रमंडल भी है। और दरभंगा प्रमंडल के अंतर्गत तीन जिला आता है, दरभंगा, मधुबनी एवं समस्तीपुर। दरभंगा सोलहवीं सदी में स्थापित दरभंगा राज की राजधानी था। और यहाँ का प्रमुख उद्योग कागज मिल, चीनी मिल, जूट और हथकरघा उद्योग है। प्रमुख नदी कमला और बलान है। दरभंगा का प्रमुख फसल धान और मखाना हो गया। और यहाँ का जो मिट्टी है ये जलोढ़ मिट्टी है, ठीक है। अशोक पेपर मिल्स दरभंगा में है। कुशेश्वर पक्षी विहार दरभंगा में है, जिसका स्थापना उन्नीस सौ चौरानवे में हुआ था। मिथिला संस्कृति शोध संस्थान दरभंगा में है। और दरभंगा में है दोस्तों मखाना अनुसंधान केंद्र, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, वित्त मंत्रालय के तहत आने वाले डिपार्टमेंट ऑफ ECONOMIC AFFAIRS के द्वारा राज्य के कितने जिले में साइलो भंडार गृह का निर्माण किया जाएगा? तो दोस्तों राज्य के नौ जिला में, ठीक है, राज्य के नौ जिला में साइलो भंडार गृह का निर्माण किया जाएगा। अब क्या होता है साइलो भंडार गृह?
तो यह एक अधिक क्षमता वाला एक आधुनिक गोदाम होता है और यह एक विशाल स्टील का ढांचा होता है जिसमें नमी और तापमान के अप्रभावित रहने के कारण इसमें अनाज लंबे समय तक खराब नहीं होता है, ठीक है। और बिहार में जो यह बनाया जा रहा है उसका कुल क्षमता रहे एक, एक गोडाउन का क्षमता रहेगा साढ़े सात लाख टन, ठीक है। और दोस्तों तीन जिला बक्सर, कैमूर और कटिहार में इसका निर्माण कार्य शुरू हो चक, हो चुका है। और इसके अलावा भागलपुर, समस्तीपुर, खगड़िया, दरभंगा, सारण और मधुबनी में यह प्रस्तावित है। और इसमें पाँच साल तक अनाज इसमें खराब नहीं होगा इसमें रखने से। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, बिहार के किस जिला में गंगा नदी में चार मंजिला डॉल्फिन भवन ऑब्जर्वेटरी केंद्र बनाया जा रहा है, ठीक है। तो दोस्तों गंगा नदी में चार मंजिला डॉल्फिन ऑब्जर्वेटरी केंद्र बनाया जा रहा है भागलपुर जिला में, सी ऑप्शन इसका सही हो गया। और इस भवन से देश के एकमात्र डॉल्फिन सेंचुरी का लुत्फ उठाया जा सकेगा। और वो देश का एकमात्र डॉल्फिन सेंचुरी जो है वो विक्रमशिला गंगा डॉल्फिन अभ्यारण्य है, सेंचुरी है जो कि भागलपुर में ही है। और विक्रमशिला गंगा डॉल्फिन अभ्यारण्य जो है इसका लंबाई 60 किलोमीटर है। यह भागलपुर में सुल्तानगंज से कहलगांव तक लंबा फैला हुआ है। अगला क्वेश्चन है, बिहार के किस अस्पताल में एईएस यानी इंसेफ्लाइटिस, जिसको हम लोग हिंदी में चमकी बुखार भी कहते हैं, तो एईएस के लिए रिसर्च सेंटर बनाया जाएगा। तो एईएस के लिए रिसर्च सेंटर बनाया जाएगा आईजीआईएमएस पटना में, ए ऑप्शन इसका सही हो गया। राज्य सरकार व केंद्र सरकार की मदद से यहाँ जीनोमिक लैब बनने जा रही है, ठीक है। और इस लैब में लगभग 10 करोड़ की लागत से डीएनए सीक्वेंसिंग मशीन स्थापित किया जाएगा और उस लैब, इस लैब से एईएस के असली कारणों का पता लगाया जा सकेगा। यह चमकी बुखार के पीड़ित बच्चों तथा उसके परिवारों का डीएनए अध्ययन किया जाएगा इस मशीन के द्वारा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, हाल ही में विश्व कछुआ दिवस कब मनाया गया है? तो विश्व कछुआ दिवस मनाया गया है तेईस मई के दिन, ठीक है। बी ऑप्शन इसका सही हो गया। और विश्व कछुआ दिवस का जो शुरुआत हुआ था वो 2002 से किया गया था, वर्ष 2002 से। तो दोस्तों ये था आज का करंट अफेयर्स। चलते हैं कल के रिवीजन के तरफ। तो कल के रिवीजन का पहला क्वेश्चन था, बिहार के किस महिला को भारतीय साइकिलिंग महासंघ ट्रायल के लिए आमंत्रित किया है? तो इसका सही उत्तर हो गया ज्योति, जो कि दरभंगा की है। बी ऑप्शन इसका सही हो गया। और दूसरा क्वेश्चन था कल का, बिहार के मधेपुरा में बने देश का सबसे शक्ति शक्तिशाली रेल इंजन WAG twelve को पहली बार कौन से स्टेशन के बीच चलाया जाएगा? तो इसको चलाया गया है, तो इसको चलाया गया है पंडित दीनदयाल उपाध्याय से बारवाडीह झारखंड, ठीक है। ए ऑप्शन इसका सही हो गया। तो कल के प्रश्न का सही उत्तर हो गया बी और ए, ठीक है।
आज का रिवीजन का क्वेश्चन है, राज्य में कहाँ पर अंतर्राष्ट्रीय त्रिपिटक चैटिंग का आयोजन किया जाएगा? और आज आज का दूसरा क्वेश्चन है, पुलिस के खिलाफ शिकायत दर्ज करने के लिए राज्य में व्हाट्सएप नंबर जारी किया गया है, तो इसकी शुरुआत किस जिला से की गई है? ठीक है, तो इस दोनों क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में देना है। तो चलिए दोस्तों, आज के लिए इतना ही। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा या हेल्पफुल लग रहा है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए तथा अपने दोस्तों में जरूर शेयर करें। और दोस्तों, इस वीडियो का अगर आप ऑडियो सुनकर रिवीजन करना चाहते हैं तो KHABARI APPLICATION पे HAMARA BIHAR channel को सब्सक्राइब कीजिए, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। वहाँ पे प्रतिदिन शाम में इस वीडियो का ऑडियो अपलोड किया जाता है, जिसे सुनकर आप रिवीजन कर सकते हैं। ठीक है, और अभी तक आपने KHABARI APPLICATION download नहीं किया है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, वहाँ से आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। और दोस्तों, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सारे महीने का मंथली PDF का भी लिंक दिया गया है। बहुत सारे कमेंट्स आ रहे हैं कि सर मंथली PDF नहीं मिल रहा है, तो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहाँ पे प्रतिदिन का, प्रति मंथ का, यानी सारे मंथ का आपका PDF का लिंक दिया गया है। लिंक पे क्लिक करके आप वहाँ से PDF डाउनलोड कर सकते हैं, मंथली PDF। ठीक है, और दोस्तों बिहार सामान्य ज्ञान का भी सीरीज चालू हो रहा है, चालू हो चुका है, जिसमें नौवां वीडियो डला, अपलोड किया जा चुका है। तो आप प्लेलिस्ट में जाके बिहार सामान्य ज्ञान का वीडियो भी देख सकते हैं। ठीक है, और मैंने बिहार सामान्य ज्ञान के, के नाम से एक प्लेलिस्ट क्रिएट कर दिया है। ठीक है, उस प्लेलिस्ट में आपको सारा वीडियो एक साथ BIHAR GK का मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों, आज के लिए इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।